दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे क्रिप्टो मार्केट के अपडेट का। मार्केट में आपको अभी कैसा मूवमेंट देखने को मिलता है, मेजर हम बात करेंगे यहाँ bitcoin, ethereum, sui token, ARB और Sushiswap का, जिसके बारे में आप लोगों का मैक्सिमम कमेंट आया था। तो दोस्त, इस वीडियो में हम डिटेल में समझेंगे इसके मूवमेंट के बारे में, इसके सपोर्ट और इसके रेजिस्टेंस के बारे में, कहाँ पे आपको एंट्री लेनी है, क्या कुछ आपको यहाँ टारगेट देखने को मिलेगा। तो अभी अगर यहाँ पे हम मार्केट के ओवरव्यू की बात करें तो आप देख सकते हैं कि बिटकॉइन में आपको 1.8% का डाउन ट्रेंड मूवमेंट देखने को मिला है। अगर इसके हम करंट प्राइस की बात करें तो ये आपको 26,700 के रेंज में देखने को मिलता है। तो सुबह ही मैंने अपनी वीडियो में आपको बताया था कि जो बिटकॉइन का प्राइस है वो यहाँ बेरिश मूवमेंट देगा। तो देखिए, जिन लोगों ने मेरी वीडियो को देखे अपना ट्रेड लिया होगा वो अभी भी प्रॉफिट में होंगे, क्योंकि यहाँ पे डाउनफॉल के बारे में उनको पहले ही अपडेट मिल गया होगा। अब अगर यहाँ पे हम ethereum की बात करें तो 2% का डाउनफॉल आपको यहाँ पे भी देखने को मिलता है। करंट प्राइस आपको अठारह सौ सड़सठ डॉलर का देखने को मिलता है। तो देखिए, जो भी यहाँ पे पैटर्न होता है उसी के अकॉर्डिंग हम चलेंगे। तभी मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे बेरिश पैटर्न बन रहा है। अब अगर यहाँ पे हम ARB की बात करें तो यहाँ पे भी आपको 4.9% का डाउनफॉल देखने को मिला है। अभी इसका जो करंट प्राइस है वो आपको 1.1 के रेंज में देखने को मिल रहा है यहाँ पे। अब अगर यहाँ पे हम sui token का बात करें तो यहाँ पे आपको 5.5% का डाउनफॉल देखने को मिला है। इसके अगर हम करंट प्राइस की बात करें तो ये आपको 0.91 के रेंज में देखने को मिलता है। इसका भी हायर जोन आपको 0.97 के रेंज में देखने को मिला था, वहाँ से प्राइस इसका डंप हुआ है। अब अगर यहाँ पे हम Sushiswap की बात करें तो इसमें भी आपको 2.3% का डाउनफॉल देखने को मिला है। इसका जो करंट प्राइस है आपको 0.84 के रेंज में देखने को मिलता है। अब देखिए, Sushiswap हो गया, ये भी एक डिसेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज का टोकन है, स्वाइपिंग एक्सचेंज का टोकन है, जो कि आपको लॉन्ग टर्म में अच्छा रिटर्न देगा। पर जिस हिसाब से आप मार्केट देख रहे हैं, 2022 में हम बेरिश थे और 2023 में भी जो डिसेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज है उतना ग्रो नहीं कर रहे हैं। बट अगर आपने इसको हाई रेंज में भी बाय किया हुआ है तो आप होल्डिंग करें। इसका जो मिनिमम टारगेट है वो आपको सात डॉलर आठ डॉलर के रेंज में देखने को मिलेगा। अब मैं आपको लेके चलता हूँ ट्रेडिंग व्यू पे, देखते हैं इनके पैटर्न को। तो दोस्त, आप देख सकते हैं अब हम आ गए हैं ट्रेडिंग व्यू पे। यहाँ हम बिटकॉइन का पेयर देख रहे हैं यूएसडीटी के साथ। पहले हमने यहाँ 4 आवर का टाइम इंटरवल लिया हुआ है। 4 आवर के टाइम इंटरवल पे अगर इसके हम पैटर्न की बात करें तो देखिए, सुबह ही मैंने अपनी वीडियो में आपको बताया था कि बिटकॉइन का प्राइस ऊपर से डंप होके आया है यहाँ पे, और यहाँ पे आपको इसका एक रजिस्टेंस जोन और एक सपोर्ट जोन देखने को मिलता है। और अभी जो बिटकॉइन का प्राइस है वो एक चैनल में मूव हो रहा है। तो मैंने आपको बताया भी था कि ये जो चैनल है ये बियर फ्लैग का चैनल है। जब ये इसका सपोर्ट जोन ब्रेक होगा तो आपको यहाँ डंपिंग देखने को मिलेगी। मैंने आपको टारगेट दिया था 26,500 का और 26,000 का जोन लास्ट हमारी एंट्री पॉइंट थी 25,200 का जोन, और जो 25,200 का जोन है ये इसका एक हैवी सपोर्ट है। तो होप है कि वहीं से आपको मार्केट में रिकवरी देखने को मिलेगी। यहाँ देखिए, जब यहीं पे चैनल बन रहा था तभी मैंने आपको बोला था कि ये बेयर फ्लैग का चैनल है, पर जब तक एक प्राइस एक्शन एक चैनल में मूव हो रहा है तब तक कोई भी आपको यहाँ कंफर्म नहीं बता सकता कि इसका ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन कब होगा। हाँ, पर पैटर्न के वाइज हमें इतना ज़रूर पता था कि ये बेयर फ्लैग हो रहा है, आपको यहाँ डंपिंग देखने को मिलेगी।
पर अभी अगर हम यहाँ पे बियरिश हो भी रहे हैं तो आप लोगों ने अगर बॉटम मिस कर दिया है तो छब्बीस हज़ार छः सौ पे आपकी पहली एंट्री हो जाएगी, क्योंकि अभी के जोन में अगर हम देखें तो छब्बीस हज़ार छः सौ पे इसका एक लोकल सपोर्ट है। होप है कि वहाँ से भी आपको एक डेड कैट बाउंस देखने को मिलेगा। तो जो हमारा यहाँ छब्बीस हज़ार पाँच सौ का जोन है उससे आपने सौ डॉलर ऊपर ही आपने पहली एंट्री लेनी है। छब्बीस हज़ार का आपने वेट करना है दूसरी एंट्री के लिए। तो होप आपको यहाँ पे ये पैटर्न समझ आ गया होगा कि अभी भी हम यहाँ पे बेयर ट्रेंड में मूव हो रहे हैं, हमें अपनी स्पोर्ट में बाइंग करनी है। हमें देखिए यहाँ स्पोर्ट वाले अपने बाइंग को मिस नहीं होने देना, लॉन्ग टर्म में हम इसी से अपना प्रॉफिट बुक करेंगे। अभी देखिए मार्केट में कोई खास वॉल्यूम नहीं आ रहा है और जितना भी वॉल्यूम आ रहा है ये सेलिंग का प्रेशर है। तो जो यहाँ बेयर फ्लैग का पैटर्न फॉर्म हुआ है उसके अकॉर्डिंग हम अपने टारगेट की तरफ मूव हो रहे हैं। अब अगर यहाँ पे हम ethereum की बात करें तो ethereum में आपको क्या देखने को मिलेगा, आप देख सकते हैं कि इस जोन में आपको डबल टॉप का जो पैटर्न है वो फॉर्म होता हुआ देख, डबल टॉप का जो नेकलाइन है आपको यहाँ पे देखने को मिला है। जैसे हम इसके नेकलाइन के नीचे आए हैं तो आपको अच्छी डंपिंग देखने को मिली। अभी के लिए देखें हम यहाँ पे होल्ड हुए हैं, पर आपका जो टारगेट है वो आपको ये वाला जोन देखने को मिल सकता है। पर अभी आपने यहाँ पे शॉर्ट की कॉल ओपन नहीं करनी। फिर वही चीज़ मैं रिपीट करूँगा कि यहाँ पे रिस्क हमारा ज़्यादा है, रिवॉर्ड कम है। हमेशा जब हमारा रिस्क कम हो, रिवॉर्ड ज़्यादा हो, तभी आपकी एंट्री बनती है। अभी हम सिर्फ स्पोर्ट में बाइंग करेंगे, फ्यूचर ट्रेडिंग अभी नहीं करेंगे अगर हमें यहाँ पे पैटर्न कंफर्म नहीं होता। तो फिलहाल के लिए मैंने आपको बता दिया कि ethereum में भी जो डंपिंग होनी थी वो यहाँ पे कंप्लीट हो गई है और यहाँ पे बेयरिश मूवमेंट होने से पहले मैंने आप लोगों को अपडेट किया था बिटकॉइन में भी और ethereum में भी कि यहाँ जो पैटर्न बन रहा है वो बेयरिश पैटर्न बन रहा है। बाकी देखिए यहाँ पे जो इसका बॉटम रेंज आएगा अठारह पचास का रेंज, वहाँ पे आपने पहली अपनी एंट्री ले लेनी है स्पोर्ट की कॉल के लिए। इसके अगर हम टारगेट की बात करें तो दो हज़ार डॉलर का इसका जो टारगेट आपको देखने को मिलेगा। सिमिलर अगर यहाँ पे हम बिटकॉइन की बात करें तो बिटकॉइन में हमारा इकतीस से लेकर बत्तीस हज़ार पाँच सौ का जोन आपको देखने को मिलेगा एज अ टारगेट। अब अगर यहाँ पे हम फर्दर कॉइन्स की बात करें जैसे ARB की, तो आप देख सकते हैं कि ARB में भी आपको सेम ही पैटर्न देखने को मिलता है जैसे हमने यहाँ बिटकॉइन में देखा, यहाँ पे भी आपको एक चैनल बनता हुआ देखने को मिलता है। तो जैसे इस चैनल का ब्रेकडाउन होगा आपको यहाँ पे भी बॉटम देखने को मिलेगा। एकदम देखिए पैटर्न सिंपल होते हैं। तो अगर आप मेरे वीडियोस को रेगुलर वॉच करते हैं तो काफ़ी पैटर्न आपको यहाँ सिमिलर देखने को मिल रहे होंगे। तो पैटर्न बहुत थोड़े हैं, बस आपको उसको ड्रॉ करना आना चाहिए, उसको समझना आना चाहिए। अब जैसा अब जैसा पैटर्न आपने बिटकॉइन का देखा वैसा ही पैटर्न आपको ARB में भी देखने को मिलता है और बाकी जितने हमारे एल्ट कॉइन होंगे मैक्सिमम जगह आपको सेम ही पैटर्न देखने को मिलेगा। तो अभी क्या है, इस चैनल का आपको पता है कि हमारा सपोर्ट जोन ब्रेक होगा। क्यों? क्योंकि आपको यहाँ पे जो बड़ी कैंडल्स हैं वो रेड की देखने को मिली है और उसके बाद से जिगजैग जो मूवमेंट है वो आपको एक रेंज के अंदर देखने को मिलता है। ये इसका रेजिस्टेंस पॉइंट हो गया, ये इसका सपोर्ट पॉइंट हो गया। तो हमारा यहाँ सपोर्ट जोन ब्रेक होगा और जैसे हम ब्रेक करके इसको एज अ रेजिस्टेंस रीटेस्ट करेंगे तो आपका यहाँ शॉर्ट होगा। हमारा एंट्री पॉइंट यहाँ पे होना चाहिए 1.0 डॉलर का और 0.9 डॉलर का। अगर आपको इस रेंज में मिलता है तो आपने ARB में भी अपनी बाइंग करनी है। टारगेट होगा 1.3 का, 1.5 का, 1.7 का। अभी देखिए ARB में भी कोई खास वॉल्यूम नहीं आ रहा है, तो जब तक यहाँ पे अच्छी वॉल्यूम नहीं आएगी तब तक इसका जो प्राइस एक्शन होगा एक रेंज के ही अंदर होगा, इसका ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आपको देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि देखिए जब तक हम अपने सपोर्ट और रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट करेंगे तब तक हम यहाँ पे हायर से हायर चैनल में मूव होते जाएंगे, जब तक इसका ब्रेकडाउन नहीं होगा आपको बॉटम नहीं मिलेगा। अब अगर यहाँ पे हम बात करें sui token का, क्योंकि जब से इसके टोकन अनलॉक हुए हैं इसके प्राइस में एक बॉटम लगा, फिर आपको रिकवरी देखने को मिली, रिकवरी के बाद फिर आपको यहाँ जो बॉटम है वो देखने को मिलता है। तो फर्दर आपको यहाँ पे कैसा मूवमेंट देखने को मिल सकता है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या है, आपको एक फॉलिंग चैनल बनता हुआ देखने को मिलता है। जब इसकी लिस्टिंग हुई तो फोमो क्रिएट हुआ और उसके बाद से देखिए sui token में आपको एक फॉलिंग चैनल बनता हुआ देखने को मिलता है। तो ये जो चैनल है ये एक ओवरऑल एक बुलिश पैटर्न है, पर इसके लिए भी आपको वेट करना पड़ेगा कि इस चैनल का ब्रेकआउट हो। अब देखिए आपको यहाँ पैटर्न ऐसे देखने को क्यों मिलते हैं, जब यहाँ पे मार्केट में वॉल्यूम नहीं होती तो इनकी जो फ्लक्चुएशन की जोन है वो यहाँ कम होती जाती है। ऐसे ही कम जोन आते आते आपको जो इसका मूवमेंट है एक माइनर से जोन में देखने को मिलता है कि इसका जो बॉटम है अभी के डेट में वो आपको 0.90 का देखने को मिलता है और टॉप रेंज 0.97 का है। मतलब आप देख सकते हैं कि ये 0.1 के अपसाइड मूवमेंट भी नहीं दे रहा है, उसके अंदर अंदर इसके फ्लक्चुएशन है। तो आपको यहाँ पे अभी वेट करना पड़ेगा, या तो आप यहाँ वॉल्यूम का वेट कर लें या फिर इस जो पैटर्न मैं आपको दिखा रहा हूँ इसके ब्रेकआउट का वेट कर लें। बाकी देखिए जो sui token है ये भी आपको अच्छा प्रॉफिट देगा, पर यहाँ पे आपकी जो होल्डिंग है थोड़ी लंबी करनी पड़ेगी। जब तक इनके टोकन अनलॉक होंगे तब तक कोई खास आपको यहाँ मूवमेंट देखने को नहीं मिलेगा, पर ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है। अब देखिए अब अगर यहाँ पे हम Sushiswap की बात करें तो ये डिसेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज का नेटिव टोकन है। जैसे आपको पैनकेक स्वैप देखने को मिलता है वैसे ही ये एक स्वैपिंग एक्सचेंज है। तो जैसे जैसे इसके एक्सचेंज की डिमांड होगी वैसे वैसे आपको यहाँ इसके प्राइस में ग्रोथ देखने को मिलेगी। इसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा डंप हो चुका है, पर ओवरऑल इसकी रिकवरी होगी। आने वाले टाइम में डिसेंट्रलाइज्ड जितने हमारे एक्सचेंज है उन्हीं की डिमांड बढ़ेगी। अब अगर इसके हम पैटर्न की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक फॉलिंग चैनल बनता हुआ देखने को मिलता है। तो मैंने आपको बताया भी है कि फॉलिंग चैनल जो होता है वो एक बुलिश पैटर्न होता है, पर अभी क्या होगा कि हम यहाँ पे बॉटम के साइड में जाएंगे, हमारा बॉटम होगा 0.82 का और इसके बाद से आपको मार्केट में यहाँ रिकवरी देखने को मिलेगी। हमारा जो रेजिस्टेंस पॉइंट होगा वो आपको 0.85 का देखने को मिलेगा। अब ये भी एक पैटर्न जो बन रहा है ये बुलिश पैटर्न बन रहा है, पर आपको यहाँ पे भी वेट करना पड़ेगा कि इसका ब्रेकआउट हो। अब कोई भी जितने कॉइन्स या टोकन्स के बारे में हमने बात किया किसी का भी यहाँ पे ब्रेकआउट कंफर्म नहीं हो रहा है, तो मैं आपको यहाँ पे कोई भी एंट्री नहीं दे सकता। हाँ, यहाँ पे आपको एक जो विज़न है आपका शार्प हो गया होगा कि पैटर्न क्या बन रहा है, आने वाले टाइम में आपको क्या देखने को मिलेगा।